अपने बेटे Hrithik रोशन को स्टार बनाने के चक्कर में राकेश रोशन ऐसे अंधे हो गए कि उन्होंने दूसरे एक्टर का करियर तो खराब करने की कोशिश की और वो डिप्रेशन में भी चला गया। अगर फिल्म इंडस्ट्री और इंडिया छोड़कर नहीं जाता तो शायद दुनिया ही छोड़नी पड़ती। यानी कि एक्टर के साथ वही कुछ हुआ जैसा इंडस्ट्री में सुशांत के साथ हुआ था। मैं बात कर रहा हूं एक्टर Rajat Bedi की, जिन्होंने कोई मिल गया फिल्म में राज सक्सेना का रोल किया था। प्रीति जिंटा और Hrithik रोशन के साथ उनके बहुत सीन्स थे, लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो वो शॉक्ड रह गए। एज एन एक्टर मुझे बहुत बुरा लगा और मैंने जो काम किया वो फिल्म में रखा भी नहीं गया। जाहिद खान के साथ एक फिल्म की थी, उस फिल्म से भी मेरा रोल काटा गया और सनी देओल के साथ भी एक फिल्म की, उस फिल्म के लिए मुझे पेमेंट की चेक तो मिली लेकिन चेक बाउंस हो गया। सेम टाइम पर इतनी कुछ चीजें मेरे साथ बुरी हुई कि मैं डिप्रेशन में जाने लगा और फिर मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर कनाडा चला गया। बॉलीवुड इंडस्ट्री ऐसे ही पैटर्न में काम करती आई है। एक को स्टार बनाने के लिए दूसरे को नीचा दिखाना बॉलीवुड की आदत बन गई है।